तोस्तो आईपेल 2020 इसका फाइनाल मेच चन्नाई सूपर किंग्स और गुजरा टाइटन्स टीम के बिच होने वाला है पहले बात करेंगे इस दोनों टिमों के बिच आईपेल की इतिहास में अब तक चार मुकबले हुए हैं और चारो में से तीन बार गुजराट ने जित दर्ज की है तो एक मुकबला चन्नाई ने जिता है लेकिन पिछले मुकबले में ही चन्नाई ने गुजराट को हराया था इन दोनों टिमों के बिच फाइनाल मेच नरंद्रमूदी स्टाडियम में खिला जाएगा और इस मैदान पर गुजराट टैटन्स टीम के रेकड की बात करें तो इस मैदान में अब तक गुजराट के टीम्स टोटाल 9 मुकबले खेले हैं और वही 9 में से 6 बार गुजराट ने जिता है और 3 बार हरी है उन्होंने यहां पहले पल्लेवाजी करते हुए 4 मेच जिते हैं और रनों का पिछा करते हुए भी उन्होंने 2 मेच मेच जित दर्ट करी है और गुजराट ने इस मैदान में सबसे ज़्यादा 233 रन बनाए हैं जो की हाली में कौलिफार 2 में मुमाई के खिलाब खेले थी और वही गुजराट की टीम्स इस मैदान में सबसे कम रन 125 रन बनाए हैं ऐसे में दोस्तों गुजराट टैटर्स टीम के इस मैदान पर आगड़े काफी बहतरी नजर आ रहा है और आप बात कर लें इस दोनों टीमों के फाइनल के रेकड़ की तो चैन्नाई की टीम ने तो अब तक 9 फाइनल मुकाबले खेले हैं और गुजराट की टीम्स के लिए दोबारा फाइनल मेच का मुकाबला होगा चन्नाई को 9 में से 4 फाइनल मेच का जीत हाथ लगी है तो 5 फाइनल मुकबले चन्नाई के टिम हरी है और चन्नाई के फाइनल में हाइस्ट रेन 205 रन है और सबसे कम टोटल 125 रन है और दोस्तो गुजराट का प्रदर्शन भी आएपेल में संदर है गुजराट ने फैनल में एक ही मुकबला खेला है का हाइस्ट टोटल 133 से फैनल मेच में और आप बात कर लिए इस मैदान के पीछ रिपोट की तो दोस्तों ये मैदान हमिस्दा से बल्ले बाजों को जाता सून करती है और इस मैदान पर रन भी काफी जादा बनती है आपने पिछले मेचो में से देखा होगा कि हर मेच में 200 के आसपास रन भाज जाता है और चेजिंग की बात करें तो इस मैदान पर 200 रन भी चेज किया जाता है कुलकटा की टीम ने गुजरत की सामने 907 रन चेज के थे और आपको 5-6 के तो यादी होंगे रिंकु सिंग के वो छेक के रिंकु सिंग इस मैदान में लगाए थे और बात करें तो दिल्ली कफटाल्स के टीम इस मैदान पर 130 रन पर भी गुजरा टैटर्स टीम को हरा दिया था यानि कि इस मैदान पर कभी-कभी लो रन भी बनता है लो रन बनाने के बाद भी टीमें जीत जाती है इस मैदान का आभरिज स्कोर 171 रन के आसपास है करते हुए भी बराबर बराबर मेज जीते हैं और वैसे मैं दोस्तों ये फाइनल मुकबला संडे की दिन होगा साम को 17 बजे ये एहमादाबाद का नरंदरमोदी स्टाडियम में खेला जाएगा आपको क्या लगता है कौनसी टीम इस फाइनल का गिताब अपने नाम कर पाएगा कमेंड में लिखिए और वीडियो को लाइक करें धन्यवाद